नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर सत्तारूढ़ BJP और मुख्य विपक्षी दल Samajwadi party में जुबानी जंग थमने का नाम नहीं ले रही। एक चैनल के साथ एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में सपा के राष्ट्र अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh yadav ने Yogi sarkar और BJP पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने इत्र कारोबारी Piyush Jain के ठिकानों पर छापे, सपा के रैलियों में भीड़, गंगा सफाई, किसानों के मुद्दे, कानून व्यवस्था, समाज जैसे तमाम मुद्दों पर खुलकर बात की। लेकिन Piyush Jain के मामले में पूर्व सीएम Akhilesh yadav ने BJP पर ही हमला बोल दिया। इस रिपोर्ट में देखिए। समाजवादी इत्र बनाने वाले Piyush Jain के ठिकानों पर आयकर और GST विभाग की छापेमारी में मिले संपत्ति से Akhilesh yadav ने किनारा करते हुए कहा कि उनका संबंध सपा से नहीं बल्कि BJP से है। Akhilesh yadav ने कहा कि कानपुर के जिस व्यापारी के यहाँ छापा पड़ा है उसका संबंध सपा से नहीं बल्कि BJP से भी है। लाल टोपी समेत तमाम मुद्दों पर बोलते हुए Akhilesh yadav ने कहा कि Samajwadi party के रैलियों में उमड़ रही भीड़ से BJP घबरा गई है, इसलिए ऐसी भाषा का प्रयोग किया जा रहा है। Akhilesh yadav ने कहा कि उनका और उनकी पार्टी से जुड़े अहम लोगों के फोन टैप करवाए जा रहे हैं। एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी से गठबंधन से भी उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय दलों को साथ लेकर चल रहे हैं, क्षेत्रीय दलों का साथ मिल रहा है, उनके भी कार्यकर्ता हैं। चाचा shivpal yadav से भी बात हो चुकी है। Akhilesh yadav ने विकास और उनकी सरकार की योजनाओं पर बोलते हुए कहा कि लखनऊ में जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल सेंटर लखनऊ की सबसे ऊंची इमारत है, लेकिन इस इमारत का काम इस सरकार ने रुकवा दिया। हमारी सरकार में किसी पुरानी योजनाओं को नहीं रुका गया, हमारी सरकार में पुरानी योजनाओं को और बेहतर किया गया। Akhilesh yadav यही नहीं रुके और महंगाई के मुद्दों पर भी सरकार को घेरना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि बिजली और सिंचाई महंगी है, किसानों को महंगी खाद खरीदनी पड़ रही है। आज किसान बदलाव चाहता है, यूपी की जनता बदलाव चाहती है। Akhilesh yadav ने कहा कि केंद्र की सरकार ने किसानों की आय दोगुनी करे या वायदा, लेकिन आज किसानों की आय आधी हो गई है, किसानों की आय दोगुनी नहीं हुई। Akhilesh yadav यही नहीं रुके, उन्होंने कहा डिप्टी सीएम पर भी आपराधिक मामले हैं, सबसे ज्यादा केस BJP विधायकों पर है, टॉप टेन अधिकारियों की लिस्ट नहीं दी। उन्होंने पूछा टेनी पर बुलडोजर कब चलेगा, गृह राज्य मंत्री पर कार्रवाई कब होगी, हमें लखीमपुर नहीं जाने दिया गया, हमारे कार्यकर्ता लखीमपुर गए थे। एक चैनल से बातचीत में Akhilesh yadav ने पूछा कि आज यूपी में इतनी महंगाई क्यों है, यूपी में इतनी बेरोजगारी क्यों है, योगी जी के इतने काम से क्या फायदा? प्रदेश पत्रकारों पर केस में नंबर वन है, बेरोजगारी में नंबर वन है। उन्होंने कहा कि किसानों के फायदे की नीति बनाएंगे, घोषणा पत्र में किसानों के लिए ऐलान करेंगे। जनता अब योग्य सरकार ढूंढ रही है। BJP का हर विज्ञापन झूठा है, BJP की हर बात झूठी है। लोग अब BJP को समझ गए हैं। BJP नेता लोगों को बहका रहे हैं। सपना लैपटॉप का दिखाया गया था, वोट के लिए टैबलेट दे रहे थे। एक करोड़ नौकरियों की सूची कहाँ है? आपने डिजिटल करके क्या किया? यूपी के लिए हमारे पास विजन है, हम यूपी को नए रास्ते पर ले जाएंगे। ये नई Samajwadi party है। हर बार की तरह इस बार भी अपनी गलतियों का पर्चा सपा प्रमुख ने BJP पर फाड़ दिया। उनका कहना है कि Piyush jain के अवैध पैसों पर BJP से नाता है। Akhilesh yadav ने कहा कि कानपुर के जिस व्यापारी के यहाँ छापा पड़ा उसका संबंध सपा से नहीं बल्कि BJP से भी है। इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही। बने रहिए capital TV Uttar Pradesh के साथ। नमस्कार।